Hello friends, कैसे हैं आप? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with smartness में। आई होप कि आप लगातार हमारे वीडियोस के टच में हैं और उन्हें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूल रहे हैं, क्योंकि आज से हमारे वीडियोस बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। आज से हम आपको फिजिक्स के फिजिक्स के कुछ चैप्टर से स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिनका हम आपको पूरी तरह से पूरा विश्लेषण, डीप स्टडी करवाने जा रहे हैं। जी हाँ, इसमें हमारा फर्स्ट चैप्टर है भौतिक राशियाँ के राशियों के मानक और उनकी यूनिट्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है दोस्तों, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आगे हम आपको बहुत इंपॉर्टेंट जानकारियाँ देने वाले हैं। इससे रिलेटेड पूरा विश्लेषण होगा, डीप विश्लेषण होगा। जैसा कि एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वैसे ही हम अपनी पढ़ाई स्टार्ट करने जा रहे हैं। चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। इसमें हमें सबसे पहले ये दर्शाया गया है, हमें हमें ये पता होना चाहिए कि भौतिक राशियाँ आखिर होती क्या हैं, भौतिक राशियाँ किसे कहा जाता है। तो राशि, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि राशि किसे कहते हैं। राशि एक ऐसी संज्ञा है जिसमें हम किसी भी चीज़ को संख्या के रूप में व्यक्त करते हैं। किसी भी चीज़ को जब हम एक संख्या के रूप में व्यक्त करते हैं तब हम उसे राशि कहते हैं। जैसे कि पैसा होता है, उसे भी हम राशि कहते हैं क्योंकि पैसों में हमें एक संख्या दर्शाया जाता है। इसी तरह से अगर हम भौतिक राशियों की बात करें तो ऐसी राशियाँ जिनमें भौतिकी के नियमों का पालन होता है, जिनमें भौतिकी के नियमों का पालन किया जाता है, वही होती हैं भौतिक राशियाँ। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे कि भौतिक राशियाँ आखिर कहते किसको हैं। तो हमारे पास भौतिक राशियाँ जो हैं ये दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है सदिश और दूसरी होती है अदिश। ठीक है, भौतिक राशियाँ जो होती हैं हमारे पास दो प्रकार की होती हैं। पहली सदिश राशि वेक्टर क्वांटिटीज़ और दूसरा अदिश राशि स्केलर क्वांटिटीज़। देख लेते हैं हम कि अदिश राशि और सदिश राशियाँ होती क्या हैं। ठीक है, पहले हम देखते हैं कि अदिश राशि किसे कहा जाता है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि अदिश, जिसमें दिशा ना हो, अदिश, जिसमें ऐसी राशियाँ जिसमें दिशा व्यक्त करने की आवश्यकता नहीं होती, केवल परिमाण की आवश्यकता होती है। परिमाण कहने का मतलब है उसकी मात्रा, क्वांटिटी। जी हाँ, अदिश राशियाँ ऐसी राशियाँ जिसमें हमें केवल मात्रा, उसका परिमाण या फिर उसकी क्वांटिटी व्यक्त करने की आवश्यकता होती है, जिसमें हमें दिशा बिल्कुल भी व्यक्त करने की आवश्यकता नहीं होती है, ऐसी राशियों को हम कहते हैं अदिश राशियाँ। ठीक है, इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लीजिए, क्योंकि हमारे क्वेश्चन, हमारे एग्जाम में जब भी क्वेश्चंस आते हैं तो उसमें हमारे हमारे पास चार ऑप्शन में से दिए पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी राशियाँ सदिश हैं और कौन सी राशियाँ सदिश नहीं हैं। तो हमें इसके लिए बहुत आवश्यक है ये जानकारी होना कि कौन सी राशियाँ अदिश हैं और कौन सी सदिश। एग्जाम्पल में देख लेते हैं हम कि समय, चाल, द्रव्यमान, घनत्व, तापमान, कार्य, आयतन, विद्युत धारा, ये सभी राशियाँ जो हैं ये अदिश राशियाँ हैं। देखिए, जब हम समय, समय के बारे में अगर हम बात करें तो जब हम समय पूछते हैं किसी से तो हम उसे तो हमें जवाब दो बजे उत्तर की ओर, तीन बजे दक्षिण की ओर, इस तरह से हमें समय की जानकारी नहीं मिलती।
में
समय की जानकारी हमें सिर्फ परिमाण के रूप में प्राप्त होती है। उसी तरह चाल, द्रव्यमान और घनत्व के बारे में भी अगर हम बात करें तो इसमें हमें दिशा बताने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। कार्य, आयतन, विद्युत धारा में भी सेम चीज़ें हैं। आप इसलिए इन सभी इन सभी राशियों को अदिश राशियों के अंदर रखा गया है। ध्यान से देख लीजिएगा इन सारी चीज़ों को, एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं इससे क्वेश्चन ज़रूर बनते हैं। चलिए, अगर पहला हो गया हमारा अदिश राशि, अब नेक्स्ट देखते हैं सदिश। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, सदिश राशियां कहने का मतलब है जिसमें दिशा व्यक्त करने की आवश्यकता होती है, जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है, जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है। अगर हम परिमाण भी व्यक्त कर रहे हैं तो उसके साथ हमें दिशा व्यक्त करना भी आवश्यक है। इसके एग्जाम्पल देखते हैं सदिश राशियों के। देखिए, सदिश राशियों के हमारे पास ढेरों एग्जाम्पल हैं। ध्यान से देखिएगा कि सदिश राशियों के हमारे पास ढेरों एग्जाम्पल हैं, लेकिन हमें सिर्फ वही देखने हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। जी हाँ, एग्जाम्पल एक बार हम ज़रा जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं कि आखिर हैं कौन-कौन सी, क्योंकि हमें एक बार रीड करना बहुत ज़रूरी होता है एग्ज़ाम के लिए। इन केस अगर हम हमारे पास ऑप्शंस हैं तो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं क्लिक ज़रूर हो जाता है अगर हमने एक बार भी उस चीज़ को पढ़ी होती है तो। फटाफट देख लेते हैं एग्जाम्पल सदिश राशियों के। पहला है बल, वेग, विस्थापन, त्वरण, संवेग, आवेग, रेखीय संवेग, कोणीय विस्थापन, कोणीय वेग, बल आघूर्ण, चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबक तीव्रता, चुंबकीय आघूर्ण, विद्युत तीव्रता, ताप प्रवणता, चाल प्रवणता, विद्युत धारा घनत्व, विद्युत ध्रुव आघूर्ण और विद्युत ध्रुवण इत्यादि। इसमें देखिएगा, जब भी हम बल लगाते हैं, अगर हम बल की बात करें, वेग की बात करें, विस्थापन की बात करें, तो यहाँ पर जब हम बल लगाते हैं तो हमें ये बताना पड़ता है कि हमने कितना बल लगाया है और किस ओर लगाया है। किस ओर कहने का मतलब है किस दिशा में लगाया है, तभी हम उसका सही सही अनुमान लगा सकते हैं कि कितना बल वहाँ पर लगाया गया है। सेम चीज़ होती है वेग विस्थापन के साथ भी, हमें विस्थापन के लिए भी बताना होता है, वेग के लिए भी बताना होता है कि उस वेग और विस्थापन किस दिशा में हो रहा है।
अगर
अगर हमारे पास भौतिक रा-, भौतिक राशियाँ हैं, उनके नाम हैं, तो उनके मात्रक होना भी आवश्यक है कि इन चीज़ों को, जैसे कि बल, विस्थापन आदि को, लंबाई आदि को किस मात्रक के रूप में व्यक्त किया जाता है, किस मात्रक के रूप में व्यक्त किया। किसी राशि के मापन के निर्देश को, मानक को मात्रक कहते हैं। अर्थात अगर हमें किसी राशि का मापन करना है, उसकी मात्रा को नापना है, तो उसके लिए हमें हर एक राशि के लिए अलग-अलग मात्रकों की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो मात्रकों के, जनरली मात्रकों के दो प्रकार होते हैं। देख लीजिए, जनरली मात्रकों के दो प्रकार होते हैं, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। चलिए देखते हैं मूल मात्रक क्या होते हैं। मूल मात्रक मूल मात्रक वे मात्रक जो अन्य मात्रकों से स्वतंत्र होते हैं, जो अन्य मात्रकों से स्वतंत्र होते हैं मूल मात्रक कहलाते हैं। मतलब ऐसे मात्रक फंडामेंटल यूनिट्स उन्हें कहते हैं जिन्हें हम सिर्फ उन्हीं मात्रकों की आवश्यकता होती है, उनके अलावा हमें किसी और मात्रकों की आवश्यकता नहीं होती है, उन्हें हम मूल मात्रक कह, कहा गया है। इन्हें आप बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। इनकी संख्या कुल सात है, केवल सात ही हमारे पास फंडामेंटल यूनिट्स हैं। फिर इन्हीं फंडामेंटल यूनिट से मिलकर ही हमारे पास व्युत्पन्न मात्रक तैयार होते हैं। तो इन सात मात्रकों को बहुत अच्छे से कंठस्थ कर लीजिएगा, एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन मूल मात्रक हैं और कौन से व्युत्पन्न मात्रक हैं। चलिए देख लेते हैं कौन कौन से हैं ये। Metre, second, kilogram, ampere, mole, kelvin और candela. Metre, second, kilogram, ampere, mole, kelvin और कैंडला। जी हाँ, ये एक ऐसे, ये सात ऐसे मात्रक हैं जो मूल मात्रक कहलाते हैं। इन्हीं मात्रकों से मिलकर हमारे आगे के व्युत्पन्न मात्रक तैयार होते हैं। देखते हैं व्युत्पन्न मात्रक क्या है, वही चीज़ है। अगर मूल मात्रक स्वतंत्र होते हैं तो व्युत्पन्न मात्रक दो या दो से अधिक मूल मात्रकों के माध्यम से मिलकर व्यक्त किए जाते हैं और तो उन्हें हम व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। जब दो या दो से अधिक मूल मात्रकों को साथ में व्यक्त किया जाता है तो उसे हम व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। व्युत्पन्न मात्रक या फिर डिराइव्ड यूनिट्स। डिराइव्ड यूनिट्स ये यहाँ पर कुछ बहुत ही कम एग्जांपल्स दिए हुए हैं, इन्हें आप देख लीजिए। न्यूटन, पास्कल, जूल, वोल्ट। इसके अलावा बहुत से मात्रक हैं जो कि मूल मात्रकों से डिराइव करके बनाए जाते हैं, इसलिए उन्हें डिराइव्ड यूनिट्स या व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। चलिए देखते हैं हम मात्रक की पद्धतियाँ क्या होती हैं। मात्रक की पद्धतियाँ ये पढ़ना बहुत आवश्यक है। मात्रक की पद्धतियाँ कि हम किस किस तरह से मात्रकों को व्यक्त किया जाता है। तो इसमें सबसे पहला है सीजीएस पद्धति। सीजीएस पद्धति सेंटीमीटर मीन्स लंबाई को हम इसमें मीटर में नापते हैं, द्रव्यमान को किलोग्राम में और समय को सेकंड में ही नापा जाता है। ये हमारी दूसरी पद्धति हो गई, पहली सीजीएस, दूसरी एमकेएस, तीसरी आती है एफपीएस। एफपीएस का जनरली हमारे पास क्वेश्चन इसका फुल फॉर्म के रूप में पूछा जाता है कि एफपीएस का फुल फॉर्म क्या है, तो इसे एक बार आप ज़रूर अच्छे से कंठस्थ कर लीजिएगा। एफपीएस का फुल फॉर्म है फुट, पाउंड और सेकेंड, मतलब कि इसमें हम लंबाई को फुट में, द्रव्यमान को पाउंड में और समय को सेकेंड में नापते हैं। इसके बाद चौथी सबसे इम्पोर्टेंट हमारे पास पद्धति आती है अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति, जिसे हम कहते हैं एसआई यूनिट सिस्टम इंटरनेशनल। ठीक है, यहाँ ये हमारे पास बेसिकली चार पद्धतियाँ हैं जिसमें हम अपनी मात्रकों को, राशियों को नापते हैं और उन्हें व्यक्त करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पद मात्रक पद्धति के बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पर देखना चाहेंगे कि इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी कि अंतर्राष्ट्रीय मापतौल के अधिवेशन 1960 में एसआई यूनिट्स को स्वीकार किया गया था। एसआई यूनिट को हमने एक इंटरनेशनल यूनिट के तौर पर 1960 में, इस डिजिट को आप ज़रूर याद रखिएगा कि 1960 में एसआई यूनिट को यूनिवर्सली एप्लीकेबल किया गया है। आजकल इस पद्धति का ही उपयोग किया जाता है। एसआई का पूरा नाम देख लेंगे, international system of units, international system of units. ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ पर हमारे लास्ट टॉपिक थोड़ा सा ही है, उसे देख, देख, देखते हैं। इसमें सात मूल मात्रक और दो संपूरक मात्रक होते हैं। इसमें कहने का मतलब है कि एसआई जो यूनिट है, एसआई यूनिट में सात मूल मात्रक होते हैं और दो संपूरक मात्रक होते हैं। जैसे हमने ऊपर देखा था मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक, वैसे यहाँ पर साल सात मूल मात्रक होते हैं और दो संपूरक मात्रक होते हैं। इन्हें भी याद करना बहुत ज़रूरी है, question point of view, exam point of view से ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देख लेते हैं सात मूल मात्रक कौन कौन से हैं। मीटर, किलोग्राम, सेकेंड।